नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel art gyan kala में। मैं हूं ज्योति चौहान आप लोगों के सामने। और देखिएगा, मैं आज आप लोगों की डिमांड से कुछ लेकर आ रही हूं क्योंकि बहुत सारे लोग परेशान हैं, बहुत सारे एस्पायरेंट्स परेशान हैं। जो ये हरियाणा में जो पीजीटी का पेपर आने वाला है, अभी जो इसका सिलेबस अभी क्योंकि ये निकला ही हुआ है, तो जो लोग अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए मैं सिलेबस को लेकर आई हूँ। सिलेबस आप लोगों को समझना बहुत जरूरी है। सिलेबस को लेकर आप लोग परेशान हैं क्योंकि सिलेबस थोड़ा सा लेंथी आप लोगों को लग रहा है, मुझे भी लगा था थोड़ा सा है भी लेंथी, क्योंकि विजुअल आर्ट उसमें बहुत ज्यादा दी गई है, विजुअल आर्ट ही आएगी उसमें मेनली। जैसे थोड़ा सा यूजीसी का लेवल होता है वही लेवल इसमें दिया गया है। बस उसको समझ लीजिएगा। समझने में क्या होगा कि थोड़ा इजी आप लोगों को लगेगा क्योंकि जितना आप लोगों ने अभी तक पढ़ा है उसी में से आएगा, उससे बाहर कुछ नहीं है। बस थोड़ा सा एडिशनल की उसमें टेक्निकल आर्ट को दे दिया है। टेक्निकल आर्ट उसमें आपको पढ़ना है, ग्राफिक आर्ट पढ़ना है, टेक्निक्स पढ़नी है। बाकी ऑलमोस्ट वही सिलेबस है जो आप पढ़ते हैं इंडियन और वेस्टर्न का। आर्टिस्ट भी वही हैं, सारे आर्टिस्ट आप लोगों को पढ़ने ही नहीं है, कुछ आर्टिस्ट आपको पढ़ने हैं, ठीक है। ये तो हुई आपकी सिलेबस की बात। तो अभी मैं सिलेबस आप लोगों को करा देती हूँ। अभी जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, क्योंकि मेरा केवीएस का नया बैच स्टार्ट हो रहा है तो मैं कर रही हूँ उसको ट्वेंटी दिसंबर से। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं, मुझे मेरी पर्सनली नंबर पर कॉन्टेक्ट करके व्हाट्सएप मुझे करें तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। सेकंड थिंग, केवीएस के फर्स्ट पेपर के लिए भी जो लोग प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। तो केवीएस के पेपर की प्रिपरेशन जो हिंदी इंग्लिश आप लोगों का रीजनिंग है, जीके है आप लोगों का, तो वो भी अवेलेबल है, वो आप कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगी या फिर अदर के लिए जो फर्स्ट पेपर के लिए है वो भी कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगी आप लोगों के जो आप लोगों का पेपर है हरियाणा का, वो किस तरह से आएगा, किस लेवल का आएगा, क्योंकि पीजीटी का एग्जाम है तो पीजीटी का लेवल उन्होंने उस हिसाब से बहुत ही सही दिया है। तो चलिए पहले देख लेते हैं, फिर मैं बताऊंगी आपको तैयारी कैसे करनी है, नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए पहले हम देख लेते हैं इसका जो सिलेबस रहेगा। देखिए यूनिट वन मेरे सामने है, ये आपका देखिए सिलेबस लिखा हुआ है, syllabus for written examination for the post of PGT fine arts, Lalit Kala का सिलेबस हरियाणा के लिए ये आपका सिलेबस है। चलिए हम देख लेते हैं क्या इसके लिए रहेगा, आ, क्या क्या सिलेबस इसके लिए रहेगा। सिलेबस देखिए मैं मानती हूँ उसमें लेंथ दे रखी है, बट लेंथ ही नहीं है, क्योंकि इसमें क्या है मैं आपको बता देती हूँ। सिलेबस में एक्चुअली ये टॉपिक्स लिखे हुए हैं, ना कि चैप्टर लिखे हैं। तो हम टॉपिक वाइज पढ़ते हैं क्या क्या दिया हुआ है। फर्स्ट यूनिट पे अगर हम चलते हैं तो फर्स्ट यूनिट देख लेते हैं। फर्स्ट में दिया है general characteristics of visual art, fundamentals of visual art. ये है कला की सामान्य विशेषताएं दृश्य कला की और दृश्य कला के मूल तत्व, जैसे कौन कौन से हैं, space, form, size, shapes, line, colour, texture, tonal values, perspective, design, and aesthetics, organisation of visual animal elements in objects, composition मतलब ये है आप लोगों का, मैं बता देती हूँ। देखिए ये फंडामेंटल्स ऑफ विजुअल आर्ट, दृश्य कला के मूल तत्व, रूप, आकार, रेखा, रंग, मतलब रेखा, रंग, रूप, आकार, ये आपको करने हैं। परिप्रेक्ष्य करना, डिजाइन और एक वस्तु में दृश्य तत्वों का सौंदर्य क्या होता है, एस्थेटिक्स दिया है, वो आपको करने हैं। मतलब सौंदर्य कला में इन तत्वों का क्या महत्व होता है, वो चीजें आपको बतानी है। The uses of two and three dimensional in visual art, textile quality in art, environmental art, process spiritual and conceptual aspects in art, ये आपका दिया हुआ है। मैंने डायमेंशनल आप लोगों को कराए है, बहुत अच्छे से बताया मैंने यूट्यूब पर कि टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल क्या होते हैं, उन्हीं से रिलेटेड आप लोगों को पढ़ना है। दृश्य कला में इनका क्या महत्व है, किस तरह से उपयोग होते हैं, वो चीज़ें आपको करनी है। टेक्सटाइल क्वालिटी और एनवायरनमेंट एंड आर्ट, ये है कला में स्पर्श की गुणवत्ता और पर्यावरण और कला। नेक्स्ट है कला में आधारात्मक और वैचारिक पहलू कुछ आप लोगों को करने होंगे, ठीक है। ये थी आप लोगों की यूनिट फर्स्ट। यूनिट सेकंड पे हम लोग चलते हैं। सेकंड यूनिट है आप लोगों की इंटरनेशनलशिप्स ऑफ वेरियस आर्ट्स। ये है आप लोगों की विभिन्न कलाओं का अंतर संबंध, rhymes, structure, use of shapes, visual properties, materials, techniques, traditional and modern, ideas, themes, narrative and non narrative, conceptual, abstract elements between performing literary and plastic art. देखिए ये क्या है आपका, ये है लय, राइम, रिदम दिया है, लय, स्थान का उपयोग, यूजेस ऑफ स्पेस, दृश्य गुण, विजुअल प्रॉपर्टीज, सामग्री, मटेरियल और टेक्निक, तकनीक, ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न, सशर्त और आधुनिक, आइडियाज, विचार, थीम्स, विषय, नरेटिव एंड नॉन नरेटिव, कथा और गैर गैर कथा, प्रदर्शन, साहित्यिक और plastic, between performing literary and plastic art. ये है आप लोगों का साहित्यिक और प्लास्टिक कला के बीच वैचारिक अमूर्त तत्वों को आपको बताना है, ठीक है। ये भी ज़्यादा टफ नहीं है, जो एलिमेंट्स आप लोगों को करवाए गए हैं उन्हीं में वो सारी चीज़ें आपकी आ जाती हैं। मतलब कुल मिलाकर इसमें ग्राफिक आर्ट को थोड़ा सा जो टेक्निकल आर्ट है वो आपको ज़्यादा करनी पड़ सकती है, तो उसी को मेन अभी तक हमने उसी को पढ़ा है। जो एस्थेटिक्स है वो इसमें सबसे ज़्यादा पूछा गया है, तो एस्थेटिक्स को हम सबसे ज़्यादा भी करेंगे इसमें। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोगों का, चलिए देख लेते हैं। Traditional and modern technique process and procedures use in in making painting, sculpture, print. Third unit क्या कहती है? थर्ड यूनिट कहती है दृश्य कला बनाने में पारंपरिक और आधुनिक माध्यम सामग्री कौन कौन सी, प्रिंट, प्रिंट करना, देखिए कौन कौन सी सामग्री है, पेंटिंग, मूर्तिकला, स्कल्पचर कला। थर्ड पेंटिंग, मेकिंग मूर्ति कला, प्रिंट बनाने की विधि, और आपका आ जाता है ये mural, graphic design and multimedia art. ये क्या है मैं आपको बताती हूँ। इसमें जो पेंटिंग, मूर्तिकला और प्रिंट मेकिंग, भित्ति, ग्राफिक डिज़ाइन और मल्टीमीडिया कला आविष्कार, अनुमूलन और इन माध्यम, इन सभी माध्यमों की सामग्री का पूर्व ऐतिहासिक काल से लेकर आज तक पूरे विश्व में क्या विकास रहा है वो आपको बताना है। मतलब इसमें जो विकास अभी तक टेक्निक के मामले में अगर हम देखें या पेंटिंग, स्कल्पचर, मूर्तिकला, प्रिंट मेकिंग, ये सारी जो चीज़ें हैं ये पहले कैसी थी और अब तक इनका क्या विकास हुआ है वो आप लोगों को पढ़नी है। नेक्स्ट पर चलते हैं। यूनिट आपकी फोर्थ आ जाती है, traditional and modern technique process and procedure uses in making painting, sculpture, print making, mural, graphic design and multimedia art. ये है आप लोग का जो फोर्थ यूनिट है, पारंपरिक और आधुनिक तकनीकें क्या हैं वो आप लोगों को करनी है। और इसके बाद प्रक्रियाएं और प्रक्रियाएं पेंटिंग, मूर्तिकला, प्रिंट बनाने की, प्रिंट बनाने की जो कला है, भित्ति चित्र, graphic design, multimedia art such as modelling. तो देखिए ये क्या है, ये जैसे मॉडलिंग, नक्काशी, भवन, कास्टिंग, रंग वर्ण को संभालने के विभिन्न तरीके, handling of colour pigment like impasto, जैसे कि इम्पेस्टो है, ग्लेजिंग है, वार्निशिंग है, ड्रिप है, ये सारी चीज़ें, ईचिंग, एचिंग है, रिलीफ है, सरफेस है, कुल मिलाकर टेक्निकल आर्ट का प्रोसेस इसमें आप लोगों को करना है। Fresco, buono, fresco secco, ETC. Printing process क्या है, इंक्लूडिंग कंप्यूटर ग्राफिक कला। प्रिंटिंग प्रोसेस क्या है, कंप्यूटर ग्राफिक्स और सहित सारी जो मुद्रण कलाएँ हैं वो आप लोगों को इसमें करनी होंगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पर बढ़ते हैं। फिफ्थ यूनिट है आप लोगों की, सिलेबस लेंथी है। Relevance of the study of the history of the world including history, advertisement and marketing for the student of visual arts in general and art history of an area of specialization. क्या है ये देख लेते हैं इसको भी। तो फिफ्थ यूनिट आप लोगों की कहती है विशेषज्ञता एक क्षेत्र के रूप में सामान्य रूप से दृश्य कला और इतिहास के छात्रों के लिए विश्व में कला के इतिहास जैसे विज्ञापन और विपणन के इतिहास सहित अध्ययन की क्या प्रासंगिकता है। मतलब जो relevance of the history of history, तो ये जो हम पढ़ रहे हैं इनका विश्व में, भारत में कला के इतिहास में इनका अध्ययन की प्रासंगिकता को हमें बताना है।
यूनिट फिफ्थ पे हम, सिक्स पे हम चलते हैं। सिक्स यूनिट कहती है relevance for of the study of aesthetics and critical theories of art for the student of visual art, including student of applied arts and student of art history and art criticism specialization. देखिएगा ये क्या है, ये भी बिल्कुल इसी से मिलता जुलता है, थोड़ा सिलेबस आपका नेट से मिलता है, विजुअल आर्ट उसी में ज़्यादा आता है। सिक्स में क्या है, दृश्य कला के छात्रों, अप्लाइड आर्ट के छात्रों सहित और कला इतिहास की, कला इतिहास और कला आलोचना विशेषज्ञता छात्रों के लिए कला के सौंदर्य, ये दिखा देखिए लिखा हुआ है, कला के सौंदर्य और साथ साथ महत्वपूर्ण सिद्धांतों के अध्ययन की प्रासंगिकता क्या है, वो आप लोगों को पढ़नी होगी, जैसे कि ऊपर था उसी से सेम लिया गया है। नेक्स्ट पर चल लेते हैं, सिक्स पर यूनिट।